कि नमस्कार दोस्तों सत्यम सोला राटा चक्की में आप लोग का स्वागत है आज हमने साहु वाइल स्पेलर का पत्ती बिनाई समंधित आपको बताएंगे कि कैसे इसका बिनाई करना है हमने इसका सावसफाई कर लिया है खोल के अब हम आपको सबसे पहले बता दे देखिए इसमें दो तरह का पत्ती होता है आप देख सकते हैं एक जो पत्ती होता है यह सिंपल है देखिए किसी तरह के इसमें कोई कटबट कुछ नहीं होता है एक को जो देखिए जो धार है इसक यह कहीं कट नहीं है आप देख सकते हैं कहीं भी कट नहीं है थोड़ा सा भी नहीं यह साधा पती है एक और है दूसरा यह देखिए दोस्तों इसमें कट रहता है यह कट देखिए यहां पर आपको देख रहे हैं अगर देखिए यहां से अगर दिख रहा होगा तो यहां कट के जरीए निकल सके यहां पर जब यह दोनों पत्ति देखिए आप आपस में छिपक जाता है ऐसा देखिए अब दिख रहा वागाई अगा हई गलीue इसलिए लगाया हुआ है ताकि यहां से टेल निकले तो आपको जो विनाई करनी है एक यह सादे वाली और एक कट वाली इस चीज का ध्यान रखना है दोस्तों इसमें एक और चीज है यह दखिए यह मास्टर पती है इसको मास्टर पती से लिए क्याते देखें यहां पर इसका मूँ जो है देखें गोल-डॉंड किया हुआ है यह सबसे लास्ट में आपको लगाना है क्योंकि पहले आप इसको नहीं लगाना है सबसे पहले लगाईएगा अगर पहले लगा दीजेगा तो आपको बाद में लगाने में बहुत दिक्कत होगी फिर नहीं लग पाएगा सही से जब यह लास्ट बचेगा तो इसलिए सबसे लास्ट में इसको लगाना है, क्योंकि जब लगाने के बास जगा घ्यक्ण हो जाता है। इस master पत्ती को आपको लास्ट में लगाना है। इस बात का ध्यान रखेगा। चलिए अब इसको साढ़ में रखते हैं। देखे जब ऐसा आपका भी पत्ति कही तूट जाए तब क्या कीजेगा देखे अगर आपके पास नया एबलेबल हो तो आप नया लगा सकते हैं अगर नया नहीं हो तो इससे शिर्फ ऐसा बैठा के अराम से और लगा देना है आपको जब ये चेंबर में बैठ जाएगा तो ये चिपक जाएगा इसमें कोई दिक्कत नहीं जादा होता है हमारे पास अभी नया तो है नहीं दोस्तों इसलिए हम इसको इसको ही लगा देंगे अभी जब ये चेंबर में बैठ जाएगा तो कोई दिक्कत नहीं होता है बाकि आपक सारे लोगों का वीडियो देखे भी होंगे कि कोई नीचे के साइड गेप लगाता है और कोई ऊपर के साइड, बट हम दोनों साइड थोड़ा थोड़ा गेप करते हैं ताकि जो तेल का रेश्यू हो वो दोनों साइड से आ सके वह भरपूर निकल सके, एक साइड होने से क्या निकल पाता है इसलिए हम आगे भी गैप करेंगे तोड़ा और पीछे भी गैप करेंगे दोनों साइड से गैप Cats हमारा तिम करनी चोड़k बध्या निकलेगा हां। कि तेको दोस्तों आपको दिखाते हैं दो तरह हां पती दोनों साइड रख लिया है सबसे पहले आपको एक कोई भी पत्ति इसमें से कोई भी उठानी है और इसको सीधा ऐसा लगा देना आपको इस बात का ध्यान रखना है कि यह पहला पत्ति है उसको सीधा रखना है अगर यह टेढ़ा हो जाएगा तो सारे पत्ति आपका टेढ़ी लगेगी इसलिए इसको सबसे पहले ध्यान रखना है कि सीधा लगे इस चीज़ का देख लिजेगा दोस्तों आप लोग अच्छे से देख लिजेगा कि टेढ़ा ना रहें दूसरा एक और बात के ध्यान दिजेगा कि जैसे हम पहले हमारा अगर पती साइड से अंदर था तो इसको अंदर यही साड रखें इससे फाइदा क्या है कि जब घिसेगा तो इसी साड घिसेगा भी और जब नया बारम चेंड कीजेगा तो यह पत्ति को उल्टा करके इधर स लगा शक्ते इससे होका कि आत्तों बाइबस टेंट करना नहीं परण परके चेंड कीजेगा और पत्ती को उल्टा करके लगा दीजिए तो आपको इह काम हो सकता है कंपनी इसी तरह है कि जब एक बार लगा रहे हो तो आप इस झीचने तो वह जब दूसरी बार्त लगा- जिदर से लगा था जो अंदर का सइड था जैसे यह घिश चुका है देख सकते हैं यह अंदर का सइड है इसको देखिए यह काला Chelsea यह बाहर का सइड था यह घिसा नहीं है तो आफ यह अंदर का सइड हो की रखेंगे तीं हमारा पति एक ही सेड गिसे दुसरा इस तरह से दोनों सैट हम करेंगे के ल कि देखिए ऐसे लगाना है आपको अब देख सकते यह इस थे लगाना है इसमें आपको को दीख रहा होघा एक का नीचे सब्ली इक लोग है इस तरह से थोड़ा धो अब यह चीपका नहीं है पुर्ण रूप से जब सारा पती लग जाएगा तो आपको सही दिखेगा अब दोनों सब्सक्राइब लग रहा है बड़ जब पूरा लग जाएगा तो पूरा अच्छा से दिखेगा कि किदर से गैप है किदर से नहीं ठीक है आपको दिखाते हैं आगे पूरा लगा करके दोस्तों कि हें अच्छे से देख सकते हैं दो जगा तूट गया है बहुत सारे लोग पती चेंज भी करते हैं बड़ मेरे पास पती अब लेबलेबल है नहीं तो तो हम इसको ही रिपेरिंग फैविकिक से चिपका करके और अभी लगा दे रहे हैं कि चलिए लगाते हैं अब यहां पर जगा थोड़ा कम हो गया अब यहां डारेट ऐसा रहेगा देखिए इस सैड़ से नहीं जाएगा तो यह जब रॉंड होता यहां पर तो इसको घुषाने में इजी होती यहां पर देखिए अभी यह अराम से इसको बैठा देंगे और कुछ भी थोड़ा देखिए अंदर जाते जाने के बाद टैट हो गया यह अब इसको धीरे धीरे करके इसको अराम से ठोक देंगे इसको थोड़ा ज्यादा वजन दार हथोड़ा से नहीं मारें क्योंकि यह नाजुक चीज है पत्ती बहुत हाड होती है तूट सकता है इसलिए इसको धीरे धी काम से ऐसे ठोक देना है अब देखिए पुरा हमारा लग चुका है अब देखिए अंदर से कैसा दीख रहा देखिए हमने दोनों साड इसका हॉल जो रखा है दोनों साड रखे देखिए उफर का साड भी है और नीचे के साड भी है अब इसका हम पुरा सेट करते हैं इसको अराम से धीरे जाना है दोस्तों और टाइट कर देना है इसको टाइट करना है दोस्तों अच्छे से इस सारे पति को टाइट करके रखता है यह हमारा कम्प्लीट हो गया दोस्तों आए दिखाते आपको फिर से कैसा लग रहा है अज लगने के बाद आप देख सकते हैं देखिए पूरा पति लग चुका है ऐसा ही आपको फिट कर रहा है देखिए यह पूरा लग चुका अच्छे से देखिए यह चीज का ध्यान रखिएगा यह पूरा हाथ जब अब डालोगे तो यह पूरा बराबर लगना चाहिए दोस्तों उपर नीचे पत्ति ना हो इसीज का ध्यान रखिएगा ऐसा ही वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल पर बने रहे हैं धन्दवाद दोस्तों कर दोस्तों